हेलो एवरिवान आज मैं आपके साथ में इवनिंग स्नेक्स की रेसिपी शेयर करूँगी जनरली हम इवनिंग में लाइट, लेस ओयली और हेल्दी फूट खाना प्रफर करते हैं और इस तरीके का इवनिंग स्नेक्स बनाना घर में बहुत ही आसान है और इसे सिर्फ घर में ही रखी सूजी और धही से बना सकते हैं तो चलिए आज इससे बना लेते हैं मैं सुमन गुपता, Creative and Learn में आप सब का स्वागत करती हूँ इवनिंग स्नेक्स में रवा ढूगला बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप फुल रवा लिया है आप पतली या मोटी उसूजी ले सकते हैं साथ ही सेम कप से मेजर करके मैंने यहाँ पर थ्री फोर्थ कप दही डाली है आप बजार का भी दही यूज़ कर सकते हैं वैसे यह घर का दही है अब इसके अंदर मैंने वन फोर टीस्पून जितना हिंग डाला है साथ ही इसके अंदर मैंने हाफ टीस्पून फर्मेंटेशन के लिए बेकिंग सोडा डाला है स्वात के लिए अब इसके अंदर मैंने वन टीस्पून नमक डाला है अब इन सब को मिक्स करना है इससे मिक्स करने से पहले हमें इसको स्टीम में पकाना है तो यहाँ पर मैंने कड़ाई रख ली है और flame को मैंने medium high पर रखा है अब इसके अंदर steam बनाने के लिए मैंने पानी डाला है और एक stand रखा है पानी stand से नीचे ही होना चाहिए अब जब तक पानी में steam बनेगी तब तक इसके अंदर half cup चितना पानी डाल करके इसको अच्छे से mix कर लेना है ताकि दही के अंदर और पानी के अंदर सूजी mix होकर अच्छे से फूल जाए और दही के साथ में baking soda react करके इसके अंदर अच्छे से fermentation भी हो जाए तो इस तरीके से काफी instantly यानि कि 30 minutes के अंदर आप ये रवा ढोकला बना करके ready कर सकते हैं तो इसे mix करने में सिर्फ और सिर्फ वन मिनट लगेंगे अब इसे एक प्लेट में डालना है तो उसे डालने से पहले इसे grease करना है तो यहाँ पे आप हलका सा oil लेके इसे अच्छे से grease कर लें आपके पास brush नहीं है तो cotton से भी grease कर सकते हैं अब breeze करने के बाद में इसके अंदर यह सारा बैटर जो है डाल देना है आपने जितना इसको mix करने में एक मिनट का time लगा है बस इतना ही काफी है इसको जादा देर के लिए rest पर बिलकुल भी नहीं रखना है अब इसे अच्छे से spoon की हल से हल के हाथ से फैला दें अब इसके उपर black paper sprinkle कर दें और साथ ही red chili paper जो है यानि की powder लाल मिर्ची powder उसको भी इस तरीके से sprinkle कर दें इसे देखने में काफी सुन्दर लगता है अब देख रहे हैं कि कड़ाई में किस तरीके से steam बन गई है यानि की धुआ उट रहा है पाने का तो इसे carefully इसके अंदर रख दें प्लेट को और इससे फिर ढख करके पंदर मिनट के लिए रख दें इस तरीके से काफी अच्छे से medium high flame पर पंदर मिनट के अंदर ये पक कर कि रेडी हो चाता है साइड बाइ साइड आप चाय भी बना सकते हैं या पर चठनी बना कर रेडी कर सकते हैं विससे मैंने को आप टूथपिक डाल कर के चक कर लिया है पंदर नेत के बार में और इसका ये टूथव PAK काफी कलीन होकि निकल गई थी तो मैंने blame को आ कर करके अब इसे साईड में बाहर निकाल लिया है देख रहे हैं कि कितना इजी है इसे बनाना अब यहाँ पर मैंने इसके अंदर तड़का लगाना है तो यहाँ पर मैंने एक पैन रखा है लो फ्लेम पर और इसके अंदर two tablespoon जितना तेल डाला है अब आप कोई सभी ओल इसके लिए थोड़ा सा बारिक धनिया काट करके डाला है अब इन सब को mix कर दें याद रहे धनिया end में डालें जब flame off कर दें अब इसे spoon की help से या फिर brush की help से चारों तरफ अच्छे से फैला दें इस तरीके से ये तड़का लगाव उपर से देखने में glaze की तरह काम करता है और जो हरा धनिया हमने इस तरीके से end में तड़का लगाते time डाला था ना तो इसका green green color भी काफी देखने में सुन्दर लगता है और इस तरीके से snacks खाने में बहुती tasty और healthy भी होता है और इसमें oil भी बहुत कम लगता है इवनिंग टाइम पर इस तरीके का snacks बनाने के लिए ये snacks काफी easy है तो अब इसमें मैंने इसको cut लगा रही हूँ आप देख रहे हैं कि जब मैंसे cut लगा रही हूँ तो कितना sponge होगा उसका आप feel कर सकते हैं देखकर ही तो इस तरीके से इसमें मैंने छोटे-छोटे sides से cut लगाए हैं ताकि इसके जो dices बन करके ready हो वो काफी small portion में ready हो और one bite में आप easily इसको tea के साथ में या चटनी के साथ में यानि की चाय के साथ या चटनी के साथ में enjoy कर सकें और family time पर ये काफी healthy snacks भी बन जाता है कितना है और नीचे से भी perfect जालियां बनी भी है देखा ना कितनी कम समय में ये healthy snacks घर पर बन कर ready हो गया जिसे की रवा ढोकला कहते हैं इस तरीके का snacks बनाना बहुत ही आसान है और ये चाय और चटनी के साथ खाने में ये small portion देखने में भी बहुत सुंदर पेस्ट्री लगते है तो स्वस्त रहें खुश रहें like, share and subscribe my channel